बहुत ज्यादा डर लग रहा है कि मैम हमारी तो क्लास 11th बर्बाद हो चुकी है, हमने क्लास 11th पे इतना ज्यादा ध्यान ही नहीं दिया जितना हमें देना चाहिए था, या अब मैं क्या करूं क्लास 12th में आने के बाद जिसमें मेरा क्लास 12th अच्छा हो जाए, कौन-कौन से तरीकों से मैं आप पढ़ूं जिससे मेरा फोकस बढ़ जाए। ऐसे बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे और यकीन मानो आप ऐसे अकेले नहीं हो, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जिनकी क्लास 11th इतनी अच्छी से नहीं जाती है जितना वो अपना एक्सपेक्ट करके चलते हैं कि हाँ हम लोग सिलेबस 80% कंप्लीट कर लेंगे, 70% कंप्लीट कर लेंगे, 50% कंप्लीट कर लेंगे। क्योंकि यार तुम लोग खुद सोचो कि जब तुम लोग 7th class में थे और जब तुम लोग 7th class से 8th class में आए थे तो तुम लोगों को थोड़ा सा बदलाव लगा था सिलेबस के अंदर, है ना। फिर जब क्लास 8 से जब तुम क्लास 9th में आए तो तुम्हें एकदम से थोड़ा सा ज्यादा और बदलाव लगा, है ना। अगर मैं मानूं तुम लोग 8th में थे तो तुम लोग 9th में आए तो तुम्हें 2 टाइम्स ज्यादा चेंज देखने के लिए मिला, तो तुमने फिर भी एडजस्ट कर लिया। लेकिन जब तुम लोग क्लास 10th में आए तुम्हें बिल्कुल भी चेंज नहीं लगा। 9th का सिलेबस 10th के कंपैरिजन में थोड़ा सा टफ था और 10th तुम लोगों को आसान लगी। 10th का सिलेबस तुम्हें, अ, एक लेवल अप मान लो थ्री टाइम, अ, थ्री टाइम्स और तुम लोगों को क्या लगने लगा, मुश्किल लगने लगा। लेकिन तुम जैसे ही 10th class cross करके क्लास 11th में आए, तुम सबने भी इस बात को फील करा होगा कि उसका जो सिलेबस है वो टेन एक्स टाइम था as compare to class 10th। तो ये, ये वाली जो दिक्कत है वो बेटा सबके साथ है। तो आपको सबसे पहले अपने मन के अंदर ये सोचना है कि आप इस उलझन में अकेले नहीं हो और आपको बिल्कुल भी अपना कॉन्फिडेंस लूज नहीं करना है, क्योंकि ऐसा होता है, ऐसा होता है क्योंकि क्लास 11th का सिलेबस कोई मजाक वाला सिलेबस नहीं था और एकदम से तुम किसी इंसान के ऊपर पहले से कम प्रेशर तो एकदम से ज्यादा प्रेशर डालो तो नहीं कोप अप कर पाते हैं उस प्रेशर के साथ बहुत सारे बच्चे। तो बिल्कुल भी टेंशन लेने वाली तो बात है नहीं, लेकिन अब ये है कि तुम लोगों को अपनी गलतियों से सीखना चाहिए। जो गलती तुम लोगों ने क्लास 11th के अंदर दोहरा दी, आप लोगों को ये सोच के चलना है कि आप वो वाली गलती को दोबारा क्लास 12th में नहीं दोहराएंगे, अपना समय बर्बाद नहीं करेंगे, अपने रिसोर्सेज को सही से यूटिलाइज करेंगे और बहुत सारी चीजें से आप लोगों को अपनी क्लास 11 से सीखना पड़ेगा, क्योंकि क्लास 12th आपकी बोर्ड की एग्जाम है और हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में 55% सिलेबस आपका क्लास 12th का आता है। चाहे आपको आईआईटी देना है, चाहे आपको नीट देना है, चाहे आपको कुछ भी देना है। अगर आपका क्लास 11th की बायोलॉजी खराब हो चुकी है या फिर आपका कोई भी सब्जेक्ट खराब हो चुका है तो आप लोग उसको क्लास 12th के अंदर कैसे ठीक कर सकते हो, वो सारी की सारी बातें आप लोगों को मैं आज इस सेशन में बताने वाली हूँ। पहली बात तो देखो, आपको ये चीज फील करनी पड़ेगी कि आप अगर आपकी क्लास 11th खराब हो चुकी है तो आप इसमें अकेले नहीं हो।
ठीक है, आप इसमें बिल्कुल भी अकेले नहीं हो। ऐसा बहुत सारे बच्चों के साथ हुआ है कि जहां पर आप लोगों ने सोचा था कि दो से मतलब टेंथ क्लास में आपके पास छह चैप्टर थे और यहां पर आप लोगों को सीधा बायो के बाईस चैप्टर मिले। ऐसा सिर्फ बायो के साथ ही नहीं हुआ, सब सब्जेक्ट के साथ आप लोगों के साथ हुआ है, है ना। तो क्लास इलेवेंथ आप सभी के लिए टफ थी और आप इस वाली फाइट में अकेले नहीं हो। आप बिल्कुल भी अकेले मत फील करना। अगर आपको लग रहा है कि हाँ बर्बाद हो चुके हैं तो ऐसे बहुत सारे बच्चों के साथ हुई है, लेकिन आप लोगों को मेन फोकस क्या करना है कि आपको अपनी पुरानी गलतियों से अब आगे सीखना है। ठीक है, आपके पास बेटा इसके बहुत सारे रीजन है कि आपकी क्लास इलेवेंथ क्यों खराब हुई। सबसे पहले सबसे पहले देखो, बहुत सारा सिलेबस था, बहुत सारा कंटेंट था, पढ़ने के लिए बहुत कुछ था, बहुत सारी चीजें नई आई एड ऑन हुई, बहुत सारी टर्मोलॉजी एड ऑन हुई। एकदम अगर टेंथ का सिलेबस मैं यहाँ पे मान के चल रही हूँ तो ट्वेल्थ का सिलेबस बेटा, इलेवेंथ का सिलेबस यहाँ पर था, है ना। तो कोप अप करने में तो टाइम तो लगा और उसके बहुत सारे रीजंस थे यार, मुझे पता था, क्योंकि तुम्हारे पास सबसे पहले क्लास इलेवेंथ में बोर्ड्स नहीं था तो तुम्हारे ऊपर बोला प्रेशर नहीं था, तुमने बहुत लाइट लाइट में अपनी क्लास इलेवेंथ करी। सबसे मेन रीजन यही रहता है। प्लस तुम लोगों जो सोच रहे होते हैं कि जैसे अब तक तुम सारी क्लास पढ़ते आओगे वैसे भी इलेवेंथ कट जाएगी, बेटा नहीं होती। और बहुत लोगों की बैकलॉग्स भी आप लोगों की क्लास इलेवेंथ में लगी होगी। तीसरा रीजन, बहुत सारे बच्चे, मैं सच बता रही हूँ कि इस समय प्यार मोहब्बत के किस्सों में भी लग जाते हैं, क्योंकि हार्मोनल लेवल इतना ज्यादा चेंज हो जाता है। तुम सब तो बायो के हो तो तुम्हें तो पता ही होगा कितना ज्यादा चेंज हो जाता है। तो प्यार मोहब्बत के सिलसिलों में भी ये चीजें खराब होने लग जाती हैं आपकी क्लास इलेवेंथ। लेकिन देखो बहुत सारे रीजन रहे हैं आप लोगों की क्लास इलेवेंथ खराब होने में, और आप लोग इस वाली फाइट में बिल्कुल भी अकेले नहीं हो, सबके साथ हुआ है। ठीक है, अब आपको देखो क्या करना है। अब आपको बस एक चीज याद रखनी है कि अब आपको आज को अच्छा रखना है कि आप लोग कैसे अपने आज को अच्छा बनाएं, या फिर आप लोग कैसे मेहनत करें कि आप लोगों की क्लास ट्वेल्थ की बायो ऐसे खराब ना हो जैसे आपकी क्लास इलेवेंथ में हुई। ठीक है, एक बात देखो आप लोगों को ध्यान में रखते हुए सुननी कि क्लास ट्वेल्थ की बायोलॉजी इतनी मुश्किल नहीं है जितनी क्लास इलेवेंथ की थी। ठीक है, अगर आपने क्लास इलेवेंथ में अच्छे से कवर कर लिया, अस्सी परसेंट भी कवर कर लिया, तो वो बच्चा तो क्लास ट्वेल्थ में आके हंड्रेड में से नाइंटी नंबर तो ले आएगा, क्योंकि उसने पहले ही इतना प्रेशर झेल चुका है। अगर आप लोगों के क्लास इलेवेंथ में पचास परसेंट सिलेबस कंप्लीट हुआ था तो कोई नहीं, आप लोग क्लास ट्वेल्थ को ईजिली कर लोगे, टेंशन वाली बात नहीं है। आपको बस अपने ऊपर प्रेशर नहीं क्रिएट करना है और अपने कॉन्फिडेंस को बनाकर रखना है। ठीक है कि अब वो खराब हो गया तो आगे भी नहीं आएगा, हमारे बोर्ड्स में भी अच्छे एग्जाम नंबर नहीं आएंगे, हम नीट का पेपर कैसे देंगे। बहुत सारे रीजंस होते हैं, क्योंकि देखो आप लोगों के मन में इतना ज्यादा कियोस चल रहा होता है ना कि कौन सी कोचिंग ज्वाइन करें, अरे उसके तो उतने नंबर आ गए, मतलब बहुत सारे क्वेश्चन, कौन से कॉम्पिटिटिव एग्जाम में दें, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, उसके हिसाब से आप लोग प्लानिंग करने लग जाते हो, क्योंकि आपका माहौल ऐसा बनने लग जाता है। तो आपको इस सारे माहौल में सबसे पहली बात तो आपको अपना कॉन्फिडेंस बिल्कुल भी लूज नहीं करना है, आपको बस अपना आज अच्छा करना है और थोड़ा सा अब प्लानिंग के साथ चलना पड़ेगा अपनी क्लास ट्वेल्थ को लेकर। ठीक है, तो अब मैं बात करती हूँ कि अब आपको क्या क्या करना है क्लास ट्वेल्थ के अंदर, जिससे कि आपका आपका क्लास ट्वेल्थ क्लास इलेवेंथ की तरह बर्बाद ना हो।
सबसे पहले आप लोगों को बायोलॉजी का या फिर अपने सारे के सारे सिलेबस का आप लोगों को क्या अपना सारे सब्जेक्ट का सिलेबस को प्रिंट आउट कर लेना है। अगर बेटा अगर आप लोगों का सिलेबस ही नहीं है तो आप लोगों को कैसे क्लैरिफाई होगा कि आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। Please download your syllabus. Depend नहीं रहना है कि यार आपका ट्यूशन का मास्टर आपको पढ़ा देगा, आपकी कोचिंग के मास्टर नहीं आपको पढ़ा देगी, अरे जो पढ़ा है ठीक है, ऐसे कुछ भी नहीं पढ़ना है। अपना सिलेबस लो और अपना पता करो कि भैया हमारे 12th के अंदर इतने चैप्टर्स हैं, आप सबको पता है आपके 12th के अंदर 5 यूनिट्स हैं। 5 यूनिट्स के अंदर आपके पास कितने चैप्टर हैं, कितने चैप्टर्स है बेटा आप लोगों के पास 5 यूनिट्स के बाद 13 चैप्टर हैं। ठीक है, आपकी क्लास 12th के अंदर बहुत कम सिलेबस हो चुका है, पहले से बहुत ज्यादा डिलीट हो चुका है बायो का, तो आपके केवल और केवल बायो की अगर मैं बात करूं आपके पास केवल 13 चैप्टर है, इतना आपको पता ही है, और आप लोगों की बेटा 5 यूनिट है। और एज कंपेयर टू क्लास 11th आपको ये बहुत ईजी लगने वाला है। नेक्स्ट चीज जो आपको करनी है, आप लोगों को अपने सिर्फ और सिर्फ प्लीज दिमाग में बिठा लो, अपने एनसीईआरटी की टेक्स्ट बुक्स पर, अपनी एनसीईआरटी की टेक्स्ट बुक्स पर ही भरोसा रखना है। जब आपकी एनसीईआरटी की टेक्स्ट बुक पूरी हो जाती है, अगर आपका मन करता है बहुत डिटेल में स्टडी करना है, बहुत मजा आ रहा है, तो आप लोग अपने मॉड्यूल्स या अपने रेफरेंस बुक्स पे तब जा सकते हो, तब वो भी बेटा बहुत आगे चल के, पहले अपने क्लास 12th में ही रखना है, क्योंकि आपका बोर्ड का सिलेबस को रखकर अपनी बुक्स पढ़ो। और बेटा क्लास 12th में बोर्ड के अंदर एनसीईआरटी से ही सवाल आता है। इवन अगर आप लोग कोई भी एग्जाम दोगे, उसके बाद सीयूईटी दोगे, नीट दोगे, यही दो एग्जाम दोगे बायो वाले, तो आपका सारा का सारा सिलेबस एनसीईआरटी की टेक्स्ट बुक में से ही आएगा। तो आप सबकी पहली प्रायोरिटी टेक्स्ट बुक होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने मॉड्यूल्स भी लाके रख लिए, आपने बहुत सारी एक्स्ट्रा बुक्स भी लाके रख ली, ठीक है। अपने घर में इतना ज्यादा प्रेशर नहीं क्रिएट करना है, सिंपल से अपनी एनसीईआरटी को कंप्लीट करना है, उसी को बेटा मल्टीपल टाइम्स आपको रिवीजन देना है। ऐसा कर लेना है कि एक एक लाइन आपको पता चल जाए, एक एक लाइन का एग्जाम्पल, एक एक लाइन के बारे में डायग्राम, सारी शॉर्ट फॉर्म, सब कुछ। नेक्स्ट चीज आपको अपने लाने हैं बुक्स के अलावा एनसीईआरटी के आप, तो आप ला सकते हो अपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, और आप लोग ऐसे लाना कि आप लोग हर चैप्टर्स के अपने क्वेश्चन लगा सको फ्रॉम बिगनिंग। और ये आपको बेटा अभी से ही करना पड़ेगा, ऐसा नहीं सोचना है कि जब हमारा टर्म 1 आएगा, जब हमारा हाफ ईयरली आएगा बायो का, या जब हमारा फाइनल आएगा बोर्ड्स का तब करेंगे, नहीं, इस गलती में नहीं पड़ना है आपको बेटा, अभी से ही स्टार्टिंग करनी है फ्रॉम बिगनिंग की, अभी से ही। अब आपको अगर एनसीईआरटी के अलावा कुछ और लाना है तो do buy your previous year paper, और कोशिश करना कि आप लोग चैप्टर वाइज ला सको, कि अगर आपने एक चैप्टर पूरा कर लिया तो आप लोग उसके क्वेश्चंस लगाओ, ठीक है। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज कि आपको देखो बायोलॉजी को तो अटेंडेंस देना ही देना पड़ेगा, वो तो आप सबको पता है। लेकिन अपनी क्लास 12th के अंदर आप लोगों को जो फोकस में डाल के रखना है वो ये है कि आपको अटेंशन देना है सारे सब्जेक्ट्स पे, चाहे वो फिजिक्स हो, चाहे वो केमिस्ट्री हो, चाहे वो बायो हो, आपको सारे सब्जेक्ट्स पे प्रॉपर ध्यान रखना है, क्योंकि अभी आपके पास टाइम है। अगर आपकी 11th क्लास में फिजिक्स वीक थी या बायो वीक थी या केमिस्ट्री वीक थी, एक्स वाई जेड कोई भी सब्जेक्ट वीक था, तो आप लोगों को उसको क्लास 12th के अंदर कोप अप कर लेना है। अभी आपके पास इनफ टाइम है, एंड में कुछ नहीं होता है। और ये जैसे अगर आप लोग मान के चल रहे हो कि आपके पास बेटा क्लास 12th के सिर्फ 10 महीने ही है, 10 मंथ से फिर इतना प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, आप मान के नहीं चलोगे। 10 महीने में मैं मान के चलूं आपके पास बेटा केवल और केवल 300 दिन है, 300 दिन है, और ये टाइम कहाँ गुम हो जाता है कुछ पता नहीं चलता। अभी तक आपको क्लास 11th पता चली, ऐसे ही क्लास 12th भी नहीं पता चलेगी। अभी आए हो, अभी आपका बोर्ड आ जाएगा। तो बेटा एक एक दिन जैसे जैसे बीत रहा है ना, आपका टाइम कम हो रहा है, तो ध्यान में रख के चलो, अपनी चीजों को प्लान करके चलना है यहाँ पर, ठीक है। सेकेंड चीज, आप लोगों को रेगुलर रिवीजन करना पड़ेगा बायो का। तो देखो बायो में मैं आपको सच बता रही हूँ कि कॉन्सेप्ट तो है ही है समझने लायक, लेकिन जब तक आप उसको रोजाना बार बार नहीं पढ़ोगे, रेगुलर रिवीजन नहीं मारोगे, तो आप भूल जाओगे, क्योंकि बायो के अंदर इतनी टर्म्स हैं, इतनी टर्म्स होती हैं जिसमें बहुत ज्यादा कंफ्यूजन और भूल जाते हैं। यहाँ पे बेटा बायो का सिर्फ एक ही खेल है, वो है उसका टर्मोलॉजी का गेम्स, ठीक है। एक टर्म्स पे आंसर्स बदल जाते हैं, ठीक है। और आपको सबसे पहले बेटा बायो के अंदर क्या करना है, अपने सुपर शॉर्ट नोट्स बनाने अभी से, स्टार्टिंग से ही बेटा। मैं ये नहीं कह रही कि बहुत सुंदर सुंदर आपको नोट्स बनाने हैं, बट टीचर जो लिखवा रहा है, जो भी आपको इंपॉर्टेंट लगता है, आप उसके नोट्स बनाओ। हर चैप्टर के बाद 2 से 3 पन्ने छोड़ दो, ताकि कुछ भी आगे फ्यूचर एड ऑन होता है तो आप लोग उसमें ऐड कर सको, ठीक है। नोट्स बनाने हैं, देखो किसी और के नोट्स लेके वो फील नहीं आता, आपको समझ में नहीं आएगा। अभी से आपको लोग खुद के नोट्स बनाओ, वरना एंड में वो भी नहीं बन पाते हैं। अभी आपके पास प्रॉपर टाइम है और नोट से ही आपको बायोलॉजी याद रहने वाली है। जब तक आप खुद से लिखोगे नहीं, याद नहीं होने वाला, पेपर में नहीं लिख के आने वाले। बोर्ड का पेपर सब्जेक्टिव पेपर है, अभी ऑब्जेक्टिव पेपर नहीं है, तो लिख कर आना पड़ेगा, डायग्राम्स की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, सब कुछ करना पड़ेगा और करना आपको ही पड़ेगा यार, क्योंकि आप ही क्लास के 12th के बोर्ड से, हम टीचर्स बस आपको गाइड कर सकते हैं, लेकिन अल्टीमेटली यार आप लोगों को ही करना है सारी की सारी चीजें। और सबसे लास्ट बात जो मुझे आप लोगों को बोलनी है कि आप लोगों को प्लीज डिस्ट्रैक्शन से क्लास 12th के अंदर दूर रहना है, दूर, कोसों दूर। I know कि ये बोलना बहुत ईजी है, लेकिन करना बेहद मुश्किल है। और मुझे तो कभी-कभी खुद अच्छा लगता है कि क्लास तो जब मैं स्कूल में थी तो, तो मेरे पास एंड्रॉयड फ़ोन या कोई भी स्मार्टफोन नहीं था, क्योंकि अगर मेरे पास होता तो जाहिर सी बात है मैं भी डिस्ट्रैक्ट होती, क्योंकि आज के टाइम में खुद को स्मार्टफोन से, इन सब चीज़ों से, सोशल मीडिया से दूर रखना थोड़ा सा मुश्किल हो गया है। लेकिन अगर आपका dedication power, will power strong है, करना चाहते हो, तो बेटा इतना भी मुश्किल नहीं है। बस मैं दूर रखने को नहीं बोल रही, बस आपको लिमिट करनी है। अभी आपको क्लास 12th के अंदर बेहद डिस्ट्रैक्शंस मिलेंगे, घर से मिलेंगे, मौसी से मिलेंगे, मामा से मिलेंगे, ताया से मिलेंगे, पता नहीं किस किस से मिलेंगे, और सब लोग चाहेंगे कि आप वो करो जो वो चाहते हैं।
ठीक है। तो आपको थोड़ा सा ना डिस्टेंस मेंटेन कर लेना है, अपने अंदर अंदर रहना है कुछ टाइम के लिए, 300 दिन के लिए बस थोड़ा सा सेल्फिश हो जाना है और अपने अंदर रहना है। जितना आप लोग अपने अंदर अंदर रहोगे ना, जितना आप लोग लोगों से कम मिलोगे, अलोन रहोगे, उतना आप लोग अपने ऊपर फोकस कर पाओगे। दूसरा, दोस्ती यारी जितनी बननी थी क्लास टेंथ तक बन जाती है, आप लोगों को पता है, वही क्लास इलेवेंथ में चल रही होगी, 12th में, तो ज्यादा दोस्ती नहीं करनी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात बेटा, ये उम्र तो प्यार की होती नहीं है, तो इस चीज में तो पढ़ना ही नहीं है, पढ़ना ही नहीं है। वो वन एंड ओनली लोग होते हैं जो स्कूल टाइम से शादी तक जाते हैं ना, वो वन एंड ओनली लोग होते हैं बेटा, तो इससे तो दूर रहना है। अब तक होना होता तो हो जाता और अभी तक नहीं हुआ है तो गॉड ब्लेस यू तुम लोगों को, क्योंकि आगे भी तुम्हें नहीं करना है। जब एक बार सक्सेसफुल हो जाओ उसके बाद देखना, अभी बेटा क्लास ट्वेल्थ से इससे दो हाथ की दूरी बना लेना, गुड फॉर यू है, गुड फॉर यू है। नेक्स्ट चीज बेटा, मोबाइल फोन से, मोबाइल फोन से थोड़ा सा, ये नहीं बोल रही कि एकदम से कट ऑफ हो जाना है, क्योंकि बहुत सारी चीजें आपको मिलेंगी जो आपको ऑनलाइन ही करनी पड़ेंगी। तो आपको बेटा मोबाइल फोन से बस आपको लिमिट करना पड़ेगा कि आप लोग दिन में एक या दो घंटे का गेम चला रहे हो। गेम्स की बात करते हैं, मुझे पता है बहुत सारे लड़कों को बेटा शाम को क्रिकेट खेलने का शौक है, ये खेलने का शौक है, तो बेटा आप लोगों को उसको खत्म नहीं करना है, बस कुछ टाइम के लिए थोड़ा कम कर देना है। जैसे कि सैटरडे को चले गए, संडे को चले गए, तो बेटा अपने डिस्ट्रैक्शंस को दूर रखना है और अपने ऊपर फोकस करना है, शॉर्ट टर्म गोल्स बना के करने हैं। और टाइम बहुत कम है, ये साल ऐसे पंछी की तरह उड़ के जाएगा जो पता भी नहीं चलने वाला है। क्लास इलेवेंथ जैसी हुई वैसी हुई, do focus on class twelfth, ठीक है, थैंक यू।